अंतरात्मा के चुनाव की बात है। मीरा कुमार के दो प्रमुख बयान फिर से एक बार सुनाते हैं। कुछ मेहमान देरी से हमारे साथ जुड़े, मुद्दा क्या है?
निर्वाचक मंडल के सभी सदस्यों को पत्र लिखा है, चाहे वो किसी भी दल के हो, किसी भी प्रांत के हो, सबको पत्र लिखा है और विनम्र अनुरोध किया है कि इस समय देश एक चौराहे पर खड़ा है। एक तरफ रास्ता जाता है, अंधकार की ओर ले जा रहा है, जहां एक दूसरे को बर्दाश्त करने में हमें दिक्कत हो रही है, और एक तरफ का रास्ता हमें उस खुले हवा में ले जा रहा है जहां हम एक दूसरे को गले लगाने के लिए तत्पर रहते हैं। ये इतिहास लिखने का मौका है, इसे न चूकें। ऐसे मौकों पर आत्मा की आवाज सर्वोपरि होती है। अभी कुछ दिनों से हमें लगा कि हम ऐसे लोगों के द्वारा शासित हो रहे हैं जिनकी विचारधारा इससे बिल्कुल भिन्न है, विपरीत है। वो सहिष्णुता उनमें नहीं है। दुर्भाग्य से।
ये बयान था और इस बयान में क्या राजनीति कहीं पर नजर आती है? कैलाश चौधरी साहब, आप मानते हैं कि ये राजनीतिक परंपरा स्थापित करने की कोशिश है राष्ट्रपति के चुनाव में, गरिमा कहीं भंग हो रही है?
ऐसा है ऐसा है कि जो शब्द कहे गए, एक राष्ट्रपति के उम्मीदवार को ये शब्द अच्छे नहीं लगते। और जिस तरह से उन्होंने कहा अंधकार से और फिर एक तरफ खुली हवा है, एक तरफ अंधकार है। मैं तो ये कहता हूँ कि देश ने, देश के अंदर सत्तर साल हुए भारत आज़ाद हुए, उसके बाद में अब देश की जनता ने एक राह देखी है, एक व्यक्ति प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के रूप में उन्होंने देखा है कि देश आगे बढ़ रहा है, विकास विकसित विकास की ओर आगे बढ़ रहा है।
हम्म।
और निश्चित रूप से इसी के उन्हीं के अनुसार जिस तरह से प्रधान राष्ट्रपति जी के उम्मीदवार है रामनाथ जी कोविंद, तो उनके भी विचार जब हमने आज यहाँ पर हमारे बीच में बात हुई और हमारे सामने आकर जब पूरी बातचीत की, तो उनके विचार भी एक वो वो विचार है कि देश आगे बढ़े और एक राष्ट्रीयता की जो उनके अंदर विचार है और जो बात उनके उन्होंने जो हमें बताई है, उसी निश्चित रूप से लगता है कि देश आने वाले समय के अंदर आगे बढ़ेगा। जो अंधकार की बात करने वाले, अंधकार में इतने वर्ष तक देश रह गया, अब निश्चित रूप से विकास की ओर आगे बढ़ रहा है और वो इन लोगों को पच नहीं रहा है और निश्चित रूप से अब विकास की ओर आगे बढ़ रहा है।
जी।
और मैं तो ये कहता हूँ कि इन इस समय अपन सबको यही है कि जैसा ये चल रहा है, आज ये बयानबाजी कर रहे हैं और इस तरह के बयान एक राष्ट्रपति के उम्मीदवार को करना अच्छा नहीं लगता, उसके बावजूद वो करते हैं तो उनकी विषय।
आरसी जी। हम्म। आरसी चौधरी साहब, गरिमा कहाँ पर तार तार हुई है?
गरिमा तार तार सबसे पहले तो वहाँ पे भी जब राष्ट्रपति के प्रत्याशी का जो चयन है, उसका जो आधार है, वो आपकी क्या मानसिकता पे ये
वो तो आप कह चुके हैं।
आपने खुद के, आप अपना इतिहास देख लो, आपके पीछे का आपने क्या क्या किए हैं, आपने क्या क्या किए हैं।
हुई, उस पे हुई। दूसरी बात जो उन्होंने जो जो आप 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 बीच में व्यवधान क्यों कर रहे हैं? जब हम आपके नहीं बोल रहे तो आप में इतनी सहिष्णुता क्यों नहीं है कि आप दूसरों का वक्तव्य भी सुन सकें?
अब वो सही सुनता यहाँ कहाँ से आ गई यार सही सुनता।
आपके मन में क्यों नहीं है दूसरों की बात सुनने का? क्यों ऐसे जल्लाट पैदा होती है?
क्यों लगता है? चलिए मैं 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 सवाल करता हूँ, क्यों आपको लगता है जो शासन है वो असहिष्णु है, जो शासन से जुड़े हैं वो असहिष्णु है,
जल्लाट क्यों? अश्विनी जी, ये जो बात है वो किसी पार्टी ने या किसी नेता ने नहीं, ये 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 इसलिए लगता है कि इस देश के अंदर बहुत से ऐसे संवैधानिक संस्थान हैं, विश्वविद्यालय हैं, शोध संस्थान हैं, कला से जुड़े हुए संस्थान हैं, साहित्य से जुड़े हुए संस्थान हैं, फ़िल्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए संस्थान हैं।
और क्यों आपको कोविंद में भी वो छवि नजर आती है? हम्म।
उन संस्थान के लोग जब सड़कों पे निकल के और बात कहते हैं, जो इस मुल्क को कहीं ना कहीं अपनी वाणी से, कहीं से लेखनी से, कहीं कला से एक दिशा देते हैं, अगर वो लोग इस बात को कहते हैं तो निश्चित रूप से ये
कोविंद में क्या वो छवि आपको नजर आती है जिस पर ऐतराज है? मीरा कुमार अगर कह के जा रही हैं तो जाहिर है कि अपने प्रतिद्वंदी के लिए कुछ कहती हैं।
नहीं, को कोविंद के लिए नहीं कहा। जब उनके प्रत्याशी के चयन के बाद में जब जो उनके मुखिया हैं, जिन्होंने उनको उम्मीदवार बनाया, उनकी जो मानसिकता अपनी संबोधन में जब झलकती है और जो विचारधारा उनके पीछे खड़ी है और जिस विचारधारा में कोविंद साहब भी पले बड़े हैं, पले बड़े हैं, तो निश्चित रूप से ये कहीं ना कहीं बात तो उस रास्ते पे ही ले जाने की हो रही है।
हम्म। हम्म। चलिए, विचारधारा काफी हुआ। मैं एक सवाल अब कोविंद से जुड़ा भी करना चाहूंगा। जी, मैं आकोदिया साहब, चलिए मैं आऊंगा आपके पास।
उसकी जवाबदेही क्यों नहीं लेते?
मैं आकोदिया साहब आपका रुख करना चाहता हूं। कोविंद साहब आए, लेकिन जो अंदाज था मुखातिब होने का मीरा कुमार का, उससे जुदा उनका अंदाज रहा। पार्टी के भीतर आए, पार्टी से बात की और लौट गए। क्या :Bjp इस कॉन्फिडेंस में है कि चुनाव हमने जीत लिया है, सिर्फ एक औपचारिकता जो होती है हर राज्य में अपने लोगों से मिलना, वो यहाँ पर निभाई जा रही है, या फिर जो विजन है उसको लेकर कहीं डाउट्स हो सकते हैं अभी? क्या लग रहा है रणनीति में क्या फर्क है?
देखिए अश्विनी जी, ये एक सामान्य सी प्रक्रिया है। आपको जिस दिन कोविंद साहब को उम्मीदवार घोषित किया गया उस दिन पता था कि उनको कितने वोट मिलेंगे। वो राज्यों में जा रहे हैं, विधायकों से और सांसदों से मिल रहे हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं।
हम्म।
एक, एक इस प्रक्रिया को हम इस रूप में ले सकते हैं कि वो उनसे मेल जोल बढ़ा रहे हैं, क्योंकि वो पता है उनको राष्ट्रपति बनेंगे तो उनसे एक सहज मुलाकात हो जाती है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें एक अपनी बात भी वो कह देते हैं। लोग थोड़ा परख पाते हैं कि किस तरह के व्यक्ति वो हैं।
हम्म।
हालाँकि वो बहुत लो लो प्रोफ़ाइल रहे हैं, इस तरह का उनका कोई पूरे देश में उनको जाना पहचाना नहीं जाता था तो उनको अपने को जानने का मौका दूसरों को देने के लिए उनको समय भी दिया जाना चाहिए। तो यहाँ तक तो बात ठीक है। जो अपना बहस का बहस का जो मुद्दा है आज, उसमें एक एक चीज़ मिस हो रही है अपने सबसे, उसमें एक चीज़ जोड़ना चाहता हूँ मैं।
हम्म।
पहली बात इन्होंने कह दी कि उन्होंने अमित शाह ने जाति का ज़िक्र किया।
हम्म।
जैसे ही Congress ने अपना उम्मीदवार घोषित किया मीरा कुमार को, तो एक और चीज़ हुई थी, सुषमा स्वराज जी ने अपने Twitter हैंडल पर मीरा कुमार का लोकसभा की कार्रवाई का एक एक क्लिप डाली थी, जिसमें वो पंद्रह सेकंड में छह बार उनको टोक रही हैं, बोलने से रोक रही हैं।
हम्म।
तो मेरे हिसाब से ये परंपरा भी ठीक नहीं है। यदि आपने, भले ही वो हारे लेकिन वो है राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार, उनके खिलाफ इस तरह से आरोप लगाना कि इन्होंने इस तरह से संसद में मुझे बोलने नहीं दिया था, लिखा भी था उन्होंने।
हम्म।
हालाँकि उसके बाद Congress ने एक दूसरा वीडियो डाला था, उसमें वही सुषमा स्वराज उनकी बहुत तारीफ कर रही हैं कि आप आप जैसा लोकसभा अध्यक्ष इतिहास में नहीं हुआ, आपने सबके सब किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं किया।
हम्म।
तो इस तरह की जो घटनाएँ हैं, इसके अलावा एक जो तीसरी चीज़ है वो जो सबसे ज़्यादा चिंताजनक है, पार्टी के जो पार्टी की जो टॉप लीडरशिप है उसको छोड़ दीजिए, दोनों उम्मीदवार हैं उनको छोड़ दीजिए, लेकिन दोनों पार्टी की जो आईटी सेल है, गड़बड़ वहां से शुरू होती है।
हम्म।
जैसे ही मीरा कुमार को Congress ने उम्मीदवार घोषित किया, उनके बारे में किस तरह की बातें सोशल मीडिया पे चली थी आपको पता है।
जी।
वो दलित हैं, उनके पति तो ब्राह्मण हैं, वो दलित कैसे हो सकती हैं? वो तो इतनी पढ़ी लिखी हैं, उनके पिता मंत्री रहे हैं, उप उप प्रधानमंत्री रहे हैं, वो इतनी पढ़ी लिखी हैं, वो दलित कैसे हो सकती हैं? इस तरह की जो बातें हैं, क्योंकि आम लोगों के बीच में ये बातें जाती हैं, ये बातें कहाँ से शुरू होती हैं, कहाँ से वायरल होती हैं, सोचा उस पर जाना चाहिए। जहाँ तक मीरा कुमार का सवाल है और कोविंद साहब का सवाल है, दोनों दोनों
तमाम उन प्रक्रियाओं की बात है, तमाम उन मुद्दों की बात है जो इस बार राष्ट्रपति चुनाव के दौरान पहली बार सा एहसास कराते हैं और लगता है कि कहीं ना कहीं परंपराओं का हास हो रहा है।
बिल्कुल मैं बिल्कुल मैं ऐसा मानता हूँ, बिल्कुल हो रहा है ऐसा।
सवाल उन्हीं पर है।
यदि आप यदि आप
और आमतौर पर हमने देखा है, वो परंपराएँ भी देखी है, जब राष्ट्रपति चुने जाते हैं तो राजनीतिक विचार प्रमुखता में नहीं होते, काबिलियत शख्सियत की होती है। लेकिन यहाँ इस बार काबिलियत का आधार कहीं मजहब जाति से जोड़कर देखा जाता है। प्रतिभा पाटिल बनी, ठीक है, कहा गया कि पहली आ, महिला राष्ट्रपति बन जाएंगी। कलाम साहब बने, कहा गया कि वैज्ञानिक हैं, लेकिन उनको भी किसी न किसी रूप में अल्पसंख्यक के तौर पर पुराने की कोशिश हुई। लेकिन इस बार उन परंपराओं को और नीचे ले जाने ले जाया जा रहा है। वो क्या हास है, वो क्या नुकसान है देश की साख को?
अश्विनी जी देखिए, जिस तरह की राजनीति हो गई है, क्योंकि समाज से ही नेता निकलते हैं और नेता ही राजनीति चलाते हैं, तो जिस तरह की राजनीति आपको आम चुनावों में मिलती है, लोकसभा में देखने को मिलती है, टेलीविज़न की बहसों में देखने को मिलती है, उसका उसका जो लक्षण है वो टॉप लेवल तक भी जाएगा और नीचे तक भी जाएगा।
हम्म। हम्म।
सोशल मीडिया ने जिस तरह का माहौल कर दिया है राजनीति में, आप किसी के ऊपर भी बेसिर बेसिर पैर की बात कर सकते हो। अब एक सबसे चिंताजनक बात यह है कि जो आजकल जो नेता हैं, जो सांसद हैं, विधायक हैं या जो बाकी पदों पर हैं, पार्टी के पदाधिकारी हैं, उन्होंने पढ़ना बहुत कम कर दिया है।
हम्म।
वो उनकी जानकारी का सोर्स क्या हो गया है अब? सोशल मीडिया हो गया है।
जी।
तो वहाँ से बातें चलती हैं, उसको आप टीवी की बहस में बोल देते हैं, उसको आप सोशल मीडिया पर डाल देते हैं।
हम्म।
तो इस तरह की जो चीज़ें हैं चीज़ें हैं वो राजनीति में गिरावट लेके आ रही हैं, तो वो टॉप लेवल तक भी जाएंगी सारी चीज़ें।
वो नुकसान पहुँचा रही है आपके मुताबिक। श्याम जी, आपका क्या नजरिया है इस पूरे प्रकरण पर?
देखिए अश्विनी जी, जिस
और साथ में जानना चाहूंगा, कोविंद साहब का नहीं बोलना सबके सामने।
देखिए कि अश्विनी जी, जिस प्रकार का माहौल परिवर्तन हुआ है उसमें पहली बार ऐसा हुआ है कि :Bjp के पास पूर्ण बहुमत है और वो अपना उम्मीदवार को जिताने की स्थिति में है।
हम्म। हम्म।
इसलिए उन्होंने अब क्योंकि आने वाला 2019 का चुनाव उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसीलिए उन्होंने ऐसे उम्मीदवार को राष्ट्रपति का उम्मीदवार बनाया कि उनका भविष्य जो आने वाला है वो निश्चित हो जाए कि हमने देखो दलित को राष्ट्रपति बना दिया, अब हमारे साथ आ जाइए आप, हम हम उस, इस स्थिति में पहुंचाने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये पहली बार इसलिए हुआ, पहले उनके पास क्योंकि बहुमत था ही नहीं, इसलिए मजबूरी में उनको कलाम साहब को बनाना पड़ा।
हम्म। हम्म।
वहाँ स्थिति ये थी। लेकिन आज आज इनके पास कहने की है कि हम अपने दम पर जिता सकते हैं, इसलिए इन्होंने विपक्ष से उस नाम की चर्चा भी नहीं की।
जी। मीरा कुमार की तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस कोविंद साहब का ना करना क्या आपको कुछ अलग लगता है?
अब देखिएगा कि जिन लोगों ने इनको बुलाया वो उनकी गलती है।
हम्म।
गोविल साहब कभी भी नहीं चाहेंगे कि मैं जाकर के बात नहीं करूं। वो आज चंडीगढ़ थे सुबह, चंडीगढ़ से फिर यहाँ आए थे। तो अब ऐसी स्थिति में क्योंकि दायित्व तो सीएम का बनता था कि वो पत्रकारों से मिलकर के उनकी बात को कहते, वो चाहते, वो वो क्यों नहीं, नहीं चाहते।
हम्म।
मीरा कुमार ने अपनी बात को पत्रकारों के सामने रखा, लेकिन यहाँ यहाँ पता नहीं क्योंकि कुछ चीज़ें हो सकती हो या।
Are आरसी चौधरी साहब, आपको भी कुछ असहज लगा?
नहीं, निश्चित रूप से एक मीडिया की स्तंभ है, इस देश का मीडिया की स्तंभ है, और इस स्तंभ के सामने जब आप अपने विचार रखते हो, आप इस मुल्क को किस दिशा में देना चाहते हो, लोग आपको जानना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
कहीं ना कहीं ये चुनाव अप्रत्यक्ष हो सकता है, लेकिन भावना पूरे देश के लोगों की जुड़ी हुई होती है, तो ज़्यादा बेहतर होता कि वो आके मुखातिब होके और अपनी बात को कहते।
हम्म।
लेकिन ये पार्टी तय करती है कि कहाँ पे उनको बोलना या नहीं बोलना या क्या उनके बीच के, ये तो इंटरनल उन्हीं का मामला है, वो ज़्यादा बेहतर इस तरीके से जान सकते हैं।
हम्म।
आकोदिया साहब ने भी कहा कि कहीं ना कहीं इस समाज के अंदर जो जाति व्यवस्था रही है, कोई ना कोई अपने नाम के आगे सरनेम लगाता है, लोग अपने हिसाब से प्रेडिक्शन करते हैं, लेकिन जाति व्यवस्था का उद्देलित रूप से लेके आना, जब उस संगठन का मुखिया अगर कहीं पे बोलता है तो निश्चित रूप से उनकी भावना वो एक अलग लगती है। उनका बोलना या नहीं बोलना, चुनाव का विजयी होना या नहीं होना, यहाँ पे कोई विप तो जारी होती नहीं है, ये लोगों की विप जारी नहीं होती। और एक राष्ट्रपति जो होता है, उम्मीदवार है और चुनाव लड़ रहा है और वो अपने निर्वाचन मंडल के सदस्यों से समग्र अगर वोट मांगने की अपील नहीं कर सकता तो निश्चित रूप से उनकी कहीं ना कहीं नुमाइंदगी है, वो एक सीमित दायरे में जरूर है, कहीं ना कहीं वो लोगों के बीच में क्यों नहीं जाना
हम्म। आकोदिया साहब आपकी बात बोले, फिर मैं कैलाश जी से जवाब लेके ब्रेक पे जाऊँगा। जी आकोदिया साहब बात पूरी करें।
अश्विनी जी, मैं
चाहिए।
चौधरी साहब जी।
एक, एक पाँच सेकंड में अपनी बात खत्म करूँगा। इस पूरी चुनाव की प्रक्रिया के दौरान एक बयान और काबिले गौर है रामविलास पासवान का, केंद्रीय मंत्री हैं वो। जैसे ही भारतीय जनता पार्टी ने कोविंद साहब को उम्मीदवार घोषित किया था, उन्होंने बयान दिया था बाकायदा कि जो कोविंद साहब का समर्थन नहीं करेगा वो दलित विरोधी होगा। तो मेरे हिसाब से इस तरह के बयान भी बयानों बयानों से भी बचना चाहिए।
जाहिर जाहिर है ऐसा भी है। कैलाश चौधरी साहब जान सकते हैं वजह क्या रही सबसे मुखातिब नहीं हो पाए, समय की कमी।
जी। ऐसा है कि ऐसा है कि समय की बात नहीं है कि हमारे राष्ट्रपति के उम्मीदवार तय होने के बाद में राष्ट्रपति जी के जो कोविंद साहब है, उन्होंने रोज़ाना कम से कम दो प्रदेशों के अंदर उनका जाना होता है और वहाँ जाकर, और सत्रह तारीख को जैसे चुनाव है उससे पहले जो भी प्रदेश है वहाँ सब जगह जाकर उनके प्रवास रह जाकर मिलना है।
हम्म।
उस बीच में जाकर जहाँ मीडिया पूरे हिंदुस्तान का एक है, मीडिया की जो बात आती है वो सबके सामने आती है और एक जगह प्रेस कर दी, दूसरी जगह अगर प्रेस नहीं हुई तो बात तो वही जो उनको देश को कहनी है, तो बात नहीं राजस्थान में नहीं कही, वहाँ दूसरी जगह कह दी, तो बात तो इसलिए ऐसा नहीं, मीडिया के मीडिया का कोई विषय नहीं है।
हम्म। कुछ कुछ असर नहीं मानते। चलिए
निश्चित रूप से वो आए, उनके विचार हैं और उन्होंने जो बात जिस जैसा नेतृत्व है उनका और उनके जो का, उनका काबिलियत है और उनकी यहाँ आने के बाद में जिस तरह से उन्होंने समर्थन मिला है, निश्चित।
है, पहलू है तमाम, लेकिन देश की उम्मीद क्या कहती है और क्या वो उम्मीद है इस चुनाव में जिंदा होती हुई नजर आती है? एक ब्रेक आखिरी दौर में आपके जवाब के साथ।
हिंदुस्तान की ये स्थिति है कि जातिवाद के आधार पर राजनीति शुरू हो गई है, तो इसलिए स्पष्ट स्थिति है कि कहीं न कहीं हितार्थ काम हो रहा है, देश हित में काम नहीं हो रहा।
राष्ट्रपति चुनाव के दौरान बयानबाजी बिल्कुल गलत है। ये एक संवैधानिक पद है और संवैधानिक मर्यादा के अनुसार इसका चुनाव होना चाहिए।